यह प्रसंग उस समय का है जब श्री राम वनवाज से वापस लोटे थे वापस लोटने के पस्टा श्री राम सर्व प्रथम माता कैकई से मिलने के बाता कैकई श्री राम आने के बावजूद अपने कक्ष में ही थी तो श्री राम ने जाके माता कैकई को पुकारा और कहा मा इस पर मा काई काई ने कहा तुम मुझे मामत कहो राम मैंने तुम्हें पीडा दी वनवास दिया मेरे वज़े से तुम्हारे पत्नी का हरन हुआ तुम मुझे मामत कहो इस पर शिरी राम ने उत्तर दिया कि माते यदि आप मुझे वनवास नहीं देती यदि वो मुझे पीड़ा नहीं होती यदि मेरे पत्नी का हरण नहीं होता तो इसे राम को समस्टर भारतवस शिरी राम नहीं कहता आपके जिन्दगी के अनुभाव आपके सबसे अच्छे शिक्षक है मेरे दोस्त जो वक्ति आपको पीड़ा दे जो वक्ति आपको तकलीव दे जो वक्ति आपको सबसे दुखत अनुभाव दे उन्हें सबसे प्रथम नमन करो क्योंकि वो आपको जिन्दगी में वो सिखाएंगे जो आपके जिन्दगी के अच्छे पल भी आपको सिखा नहीं सकते